Welcome back friends. आज के वीडियो में मैं आप लोगों से yes bank के एफपीओ के बारे में बात करने वाला हूं। ये एफपीओ आज यानी कि 15 जुलाई से ही रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए ओपन हो रहा है। बहुत सारे निवेशकों के मन में ये सवाल है कि yes bank का आज का क्लोजिंग प्राइस 21 रुपीस का है और एफपीओ का प्राइस बैंड 12 से 13 रुपए का है, यानी कि FPO price current market price से तकरीबन 40% कम है। तो ऐसे में क्या हमें एफपीओ में अप्लाई करना चाहिए? और दूसरा सवाल ये है कि क्या कुछ दिनों के बाद मार्केट प्राइस स्लाइड होकर 12-13 रुपए के आसपास चला जाएगा? तो इस वीडियो में मैं आपको इन दोनों सवालों का जवाब दूंगा और वीडियो के एंड में ये बताऊंगा कि मैं खुद इस एफपीओ में अप्लाई करूंगा या नहीं। तो सबसे पहले समझते हैं कि IPO और एफपीओ में क्या डिफरेंस होता है। मेरे पिछले वीडियो में हमने रोसारी बायोटेक लिमिटेड का IPO Analysis किया था और आपको याद दिला दूं कि आज उस IPO का लास्ट डे है। जब कोई अनलिस्टेड कंपनी स्टॉक मार्केट में पहली बार अपने शेयर्स इशू करती है या ये कहें कि पहली बार लिस्ट होने आती है तो उसे IPO या इनिशियल पब्लिक ऑफर कहते हैं। उसी तरह जब कोई ऐसी कंपनी जो कि पहले से स्टॉक मार्केट में लिस्टेड हो, वो अगर मार्केट में अपने न्यू शेयर्स इशू करती है तो उसे एफपीओ या फॉलो ऑन पब्लिक ऑफर कहते हैं। हालांकि ऑलरेडी लिस्टेड कंपनी के पास एफपीओ के अलावा क्यूआईपी, राइट्स इशू और ऐसे ही कुछ और रूट्स भी होते हैं जिसके through listed company new shares issue कर सकती है। बट अभी के लिए हम सिर्फ yes bank के एफपीओ पे ही बात करेंगे। देखिए, आप सभी को ये पता ही है कि yes bank की कंडीशन फंडामेंटली तो काफ़ी ख़राब है और पिछले एक साल में बैंक में जो पूरा घटनाक्रम हुआ है उसके वजह से बैंक का रेपुटेशन भी काफ़ी ख़राब हो चुका है। काफ़ी सारे रिटेल इन्वेस्टर्स इसमें काफ़ी हाई लेवल्स पे फंसे हुए हैं। मार्च सेकेंड वीक में yes bank को कोलैप्स होने से बचाने के लिए गवर्नमेंट के ऑर्डर पर State Bank of India and five other banks ने मिलकर yes bank में दस हजार करोड़ invest किए और इसके बदले एसबीआई को yes bank का अप्रॉक्स 49% स्टेक मिला और साथ ही गवर्नमेंट ने yes bank के 75% शेयर्स को तीन सालों के लिए लॉक कर दिया। यानी कि जिन इन्वेस्टर्स के पास yes bank के 100 से ज़्यादा शेयर्स थे उन सभी के 75% शेयर्स को लॉक कर दिया गया और वो उन 75% शेयर्स को तीन सालों तक बेच भी नहीं सकते और इस वजह से काफ़ी सारे रिटेल इन्वेस्टर्स yes bank में फंसे हुए हैं। दस हजार करोड़ के इन्वेस्टमेंट मिलने के बाद भी yes bank को अपना बिजनेस रन करने के लिए और पैसों की ज़रूरत पड़ रही है और इसी वजह से yes bank ये एफपीओ ला रहे हैं।
आगे बढ़ने से पहले यहाँ मैं आपसे एक बात और क्लियर कर दूँ कि अब एफपीओ में जो नए शेयर्स इशू किए जा रहे हैं, उनमें कोई भी लॉक इन नहीं है, यानी कि इशू होने के बाद आप इन शेयर्स को कभी भी बेच सकते हैं। इसके अलावा आपको ये भी क्लियर कर दूँ कि एफपीओ में अप्लाई करने के लिए आपके पास पहले से यस बैंक के शेयर्स होना ज़रूरी नहीं है, यानी कि चाहे आप पहले से यस बैंक के शेयर्स होल्ड करते हो या ना करते हो, दोनों ही कंडीशन में आप इस एफपीओ में अप्लाई कर सकते हैं। चलिए तो अब इस एफपीओ के डिटेल्स जान लेते हैं। एफपीओ 15 जुलाई से 17 जुलाई तक ओपन रहेगा। एफपीओ का प्राइस बैंड बारह रुपए से तेरह रुपए पर शेयर का है। कंपनी को बहुत अर्जेंट में पैसे रेस करने हैं, इस वजह से एफपीओ का प्राइस बैंड इतना लो है। इसके अलावा एक रीजन ये भी है कि पंद्रह रुपए के ऊपर के प्राइस पे इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स यस बैंक में invest नहीं करेंगे, इस वजह से मजबूरी में मैनेजमेंट को प्राइस बैंड लो ही रखना पड़ा। इसके अलावा लॉट साइज यानी कि मिनिमम ऑर्डर क्वांटिटी 1000 शेयर्स की है। एफपीओ शेयर्स की प्रपोज्ड लिस्टिंग डेट 27 जुलाई की है और एफपीओ का इशू साइज 15,000 करोड़ का है, यानी कि इस एफपीओ से यस बैंक 15,000 करोड़ रेस कर रही है, जिसमें से 200 करोड़ के शेयर्स यस बैंक के एम्प्लॉइज के लिए रिजर्व रखे गए हैं और यस बैंक के एम्प्लॉइज को वन रुपीज पर शेयर का डिस्काउंट भी मिलेगा। एफपीओ में 35% शेयर्स रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए रिजर्व रखे गए हैं और एंकर इन्वेस्टर्स के लिए बिडिंग डेट इशू ओपन होने से एक दिन पहले यानी कि 14 जुलाई का रखा गया था और एफपीओ ओपन होने के पहले ही यस बैंक ने एंकर इन्वेस्टर्स के थ्रू 4100 करोड़ रुपीस रेस कर लिया है, जिसमें से 55% बेट्री इंडिया होल्डिंग्स ने एक्वायर किया है, जो कि US based Tilden Park capital management company की सब्सिडरी है और टिल्डन पार्क यूएस की जानी मानी एसेट मैनेजमेंट कंपनी में से एक है। इसके अलावा HDFC life insurance company limited, Amansa holding private limited और Elara India opportunities fund limited ने भी इंडिविजुअली 9% से ज़्यादा शेयर्स एक्वायर किए हैं और ये सारे ही शेयर्स ट्वेल्व रुपीज़ पर शेयर के रेट पे जारी किए गए हैं। चलिए तो अब जानते हैं कि यस बैंक के इस एफपीओ का ऑब्जेक्टिव क्या है, क्यों यस बैंक एफपीओ ला रही है और इस एफपीओ से रेस किए हुए पैसे का कंपनी क्या करेगी। मार्च 2020 के फाइनेंशियल नंबर्स के अनुसार यस बैंक का सीईटी वन रेशियो यानी कि common equity tier one ratio 6.3% था और आरबीआई के अनुसार किसी भी बैंक का सीईटी वन रेशियो 7.375% से कम नहीं होना चाहिए और आरबीआई सितंबर 2020 से सीईटी वन रेशियो को बढ़ाकर 8% करने वाली है।
अब क्योंकि यस बैंक आरबीआई द्वारा प्रिस्क्राइब्ड थ्रेशोल्ड लेवल्स को अचीव नहीं कर पा रही है, इस वजह से यस बैंक ये एफपीओ ला रही है, ताकि एफपीओ से मिलने वाले अमाउंट से यस बैंक आरबीआई के रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल कर सके। अब in the end final conclusion से पहले कुछ और चीजों को समझिए। यस बैंक एक प्राइवेट बैंक नहीं रही, इसका 49% स्टेक एसबीआई के पास है, यानी कि मार्केट अब यस बैंक को दूसरी सरकारी बैंक की तरह वैल्यूएशन देगा, ना कि प्राइवेट बैंक की तरह। बहुत सारे रिटेल इन्वेस्टर्स यस बैंक में बहुत हाई लेवल्स पे फंसे हुए हैं। यस बैंक में सभी का पैसा डूबा है, चाहे वो शेयर होल्डर्स हों या यस बैंक के बॉन्ड होल्डर्स या कोई और। ऊपर से तीन साल के लॉक इन की वजह से ये शेयर होल्डर्स अपना बचा हुआ पैसा भी नहीं निकाल सकते। यस बैंक में काफी हाई एनपीएज हैं, ऊपर से कोरोना के वजह से आगे जाकर ये एनपीएज और बढ़ सकते हैं। कंपनी का कासा रेशियो यानी कि current account and saving account ratio भी पिछले कुछ क्वार्टर से लगातार कम हो रहा है। फाइनेंशियल ईयर 1920 में कंपनी ने अप्रॉक्स 16,500 करोड़ का नेट लॉस पोस्ट किया है और इन वजहों से एफपीओ का प्राइस बैंड भी काफी कम रखा गया है। एफपीओ के प्राइस बैंड के हिसाब से डाउनसाइड रिस्क लिमिटेड है और एंकर इन्वेस्टर्स ने भी आज कंपनी पे भरोसा दिखाया है। तो इन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए मुझे लगता है कि इसमें थोड़ा बहुत लिस्टिंग गेन हो सकता है, पर आप इसमें तभी अप्लाई कीजिए जब आप एक हाई रिस्क ट्रेडर हो। और अगर आप लिस्टिंग गेन्स के लिए इसमें अप्लाई करते भी हैं तो एक या दो लॉट से ज्यादा के लिए अप्लाई ना करें, क्योंकि सभी यही सोच रहे होंगे कि लिस्टिंग गेन के लिए अप्लाई कर देते हैं, बट जब शेयर्स एक्चुअली में लिस्ट होंगे और उस दिन सारे इन्वेस्टर्स इसे बेचने की कोशिश करेंगे तब दिक्कत हो सकती है। और इसके अलावा बाकी के रिटेल इन्वेस्टर्स जो पहले से यस बैंक में काफी हाई लेवल्स में फंसे हुए हैं, उनको ये समझना होगा कि यस बैंक अब फंडामेंटली इन्वेस्टमेंट के लिए क्वालिफाई नहीं करता। तो इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए मैं यस बैंक में आपको निवेश करने की सलाह नहीं दूंगा। अगर आप अपना किस्मत आजमाना चाहते ही हैं तो एक लॉट के लिए अप्लाई कर सकते हैं और अपना एवरेज कॉस्ट कम कर सकते हैं। ये एफपीओ काफी रिस्की होने वाला है, इसलिए इसमें सिर्फ एक्सपीरियंस्ड हाई रिस्क टेकर्स ही अप्लाई करें और बाकी सभी इस एफपीओ को अवॉइड करें। हालांकि अगर आपने एफपीओ में अप्लाई करने का मन बना ही लिया है तो कल यानी कि 16 जुलाई को शाम को इस एफपीओ का सब्सक्रिप्शन स्टेटस चेक कीजिए और सब्सक्रिप्शन स्टेटस के अकॉर्डिंगली अपना फाइनल डिसीजन लीजिए। पर्सनली मैं इस एफपीओ में अप्लाई नहीं करूंगा, ये मेरा पर्सनल व्यू है और मेरा व्यू बायस्ड हो सकता है।
आप कोई भी डिसीजन लेने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह ज़रूर लें। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपको अपने सारे सवालों का पूरा जवाब भी मिल गया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और अगर आप इस चैनल पे न्यू हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आपको ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियोस आगे भी मिलते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.